अस्सलाम वालेकुम हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक हैं। आज है ना मैं chawal ki kheer की recipe लेकर आई हूँ।
चलिए फ्रेंड्स, देखेंगे chawal ki kheer को कैसे बनाते हैं। यहाँ पर मैं छोटे चावल ली हूँ, चिट्टी मोती आलू बोलती हैं इसे, बासमती चावल छोटे छोटे ये। और मैं इसे धो के एक तीन घंटे के लिए भीगने रख ली हूँ। आप चाहे एक घंटे के लिए भी रख सकती हैं इसे। और मैं ये मेजरमेंट का कप से एक कप ली हूँ मैं ये इसे चावल को। ये एक कप चावल ही है। इसे मैं अच्छे से धो के भीगने रख ली थी। यहाँ पर मैं थोड़े बादाम ली हूँ और थोड़े काजू ली हूँ साथ में, और थोड़ा मुनाखा ली हूँ। यहाँ पर मैं चार इलायची ली हूँ, इसे बारीक पीस लेना है। आप ड्राई फ्रूट्स जो भी डालो आपकी पसंद। अब मैं यहाँ पर शक्कर ली हूँ। ये मेजरमेंट के कप से मैं ये कप चावल डाली हूँ और टू एंड हाफ शक्कर डालती हूँ, अढ़ी कप शक्कर डालती हूँ और Milk मेड साथ में डालती हूँ। ये भी हाफ बाटल डालती हूँ। आपको मीठा ज़्यादा होना होगा तो शक्कर बढ़ा ले सकती हैं, या मीठा कम होना तो कम भी कर ले सकती हैं। एक मैं भगोना रखी हूँ यहाँ पर छोटा सा, और उसमें मैं दो टेबल स्पून घी डालती हूँ। घी अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें मैं काजू डाली हूँ और काजू को थोड़ी देर इसे थोड़ा लाइट कलर आए तक इसे भून लेती हूँ। काजू बादाम को छोटे छोटे पीस बना ली हूँ मैं। ये देखो लाइट कलर आ गया है। अब मैं काजू को निकाल लेती हूँ साइड में एक, और बादाम डाल डालेंगे अब इसमें। बादाम को भी थोड़ा लाइट कलर आए तक इसे भी भून लेना है इसमें घी में। देखो ये भी भून ली हूँ मैं अच्छे से। और थोड़े मुनाखा भी इसमें डाल डालती हूँ, इसे भी थोड़ी देर इसे भी तल लेंगे। इसे भी निकाल लेती हूँ। और ये देखो सब अच्छे से रोस्ट कर ली हूँ इसे। एक इलायची डालती हूँ उसमें बघार के वास्ते में, और चार इलायची को मैं ऐसा बारीक कूट ली हूँ और यह भी नहीं डालती। अब मैं इसमें थोड़ा पानी डालती हूँ घी में, क्योंकि दूध डालते ही जल जाता है। इसके वास्ते मैं पानी डाल के फिर दूध डालती हूँ। मैं दो Litre दूध डाली हूँ, अच्छा गाढ़ा वाला दूध दो Litre डाली हूँ मैं इसमें। थोड़ा पानी भी डाली हूँ। ये ऊपर है ना काजू बादाम का है, ये काला काला आया है सो, और घी जला हुआ है सो। और दूध देखो अच्छे से पका ली हूँ, दूध को उबल आता है दूध। अब मैं इसमें है ना चावल जो भिगने रखी थी वो उठाकर इसमें डाल डालती हूँ।
अच्छे से भीग गए हैं चावल, छीते ही अच्छा बुकनी जैसा हो जाता है चावल। और ये देखो पूरे चावल डाल डाली हूँ इसमें। इसे अच्छे से एक बार हमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से, चावल एक ही जगह नहीं बैठे सका। और इसे हिलाते रहना, नहीं हुंच नहीं छोड़ना। और हमें हाई में नहीं रखना है, इसे सिम में नहीं रखना है, मीडियम आंच पे पका लेना है इसे। और ये देखो मैं थोड़ी देर ढक के अच्छे से पका ली हूँ इसे। आप चाहे कुकर में भी पका सकती हैं इसे, मैं कुकर में नहीं, खुली हंडी में ही हूँ पकाती हूँ खुले में। और कुकर में आप चाहे तो कुकर में भी पका सकती हैं, और थोड़ा जल्दी पक जाता है कुकर में। ये देखो हाफ चावल तक पकने आ गए हैं। और मैं है ना ये बर्तन में बाजू बाजू किधर से चमचे से निकालती रहती हूँ, कहीं तो मलाई लगी होती है बाजू का की। और इसमें अब मैं इलायची डालती हूँ। आधे चावल पक गए हैं इसमें के, अब मैं इलायची का पाउडर डालती हूँ। थोड़ा फूड कलर भी डालती हूँ मैं, आप चाहे डाल भी सकती हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकती हैं इसे, आपकी पसंद हो। मैं थोड़ा फूड कलर डाली हूँ इसमें। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। थोड़ा कलर आया देखो, ऐसा लाइट कलर, लाइट कलर आने से थोड़ा अच्छा दिखता है मुझे, इसके वास्ते मैं ना फूड कलर डाली हूँ इसे। अच्छा पकने आता है। मैं इसे फिर से ढक के थोड़ी देर अच्छे से पका लेती हूँ। चावल है ना अच्छा बारीक बारीक हो जाना ये। ये देखो चावल अच्छे से पके हैं और थोड़ा पकने का है। और इसे अच्छे से एक बार मिक्स कर लेना। अब हिलाते रहना, नहीं तो नीचे ना दूध है ना नीचे लग जाता रहता है साइडा में और नीचे सब। ये देखो चावल पक गया है और थोड़ा नरम होना का है। इसे चलाते रहना चमचा यूं चमचे से ना अच्छा हिलाने से। और ये है ना चावल बारीक होते आती और नीचे भी नहीं लगे इसका अच्छा रहता है। अभी शक्कर नहीं डाली हूँ। चावल के एक बार हमें छी को देखने के बाद फिर हमें इसमें शक्कर डालेंगे। ये देखो मैं छी के देखती हूँ, चावल ऐसा अच्छा बारीक बारीक हो जाना छीते ही। जब हमें इसमें शक्कर डालना। और ये अब मैं शक्कर डालती हूँ इसमें। एक कप चावल को आधी कप शक्कर डाली हूँ मैं। ये देखो सारा शक्कर डाल डाली मैं। इसे अच्छे से अब मिलाते रहना है। चावल में शक्कर डालने के बाद थोड़ी देर अच्छे से पका लेना है इसे। जब का जब नहीं उतारना है इसे स्टोव से, अच्छे से स्टोव पे इसे मीडियम आंच पे पका लेना है इसे। शक्कर और चावल दोनों भी अच्छे से पक जाना है इसमें। देखो मैं ऐसा छिलाती हूँ और इसे ऐसा छिलाते भी रहना, नहीं तो नीचे लग जाता है। ये ना चावल शक्कर सब अच्छे से खीर है ना बन को रेडी हो गई है और अच्छे से भी पक गई है। अब मैं इसमें काजू बादाम मुनाफा थोड़ा थोड़ा डालती हूँ, फिर थोड़ा सेपरेट से रखती हूँ, ठंडे के बाद डालती हूँ। और मैं अब गरम पे डाले थे ना पूरे नरम पड़ जाते हैं एकदम काजू बादाम सब। और इसके वास्ते ना थोड़ा डाल के थोड़ा अलग से रखी हूँ। ये सबको अच्छे से मिक्स करती हूँ अब मैं डालने के बाद।
खीर पक जाने के बाद हमें इसमें मिल्क मेड ऐड करना है और पहले नहीं ऐड करना है, इसे मिल्क मेड को मिलाना नहीं है। और खीर पक गई है, अब मैं इसमें हाफ बॉक्स मिल्क मेड डालती हूँ। इसे मैं फ़ौरन स्टोव हाफ कर डाली हूँ क्योंकि इसे दाल को पकाना नहीं है, मिल्क मेड को खाली मिक्स करके इसे बाजू को स्टोव पर से हंडी बाजू को रखना है इसे और पकाना नहीं है इसे। मिल्क मेड डालने के बाद देखो मैं स्टोव हाफ कर डाली हूँ और इसे अच्छे से मिक्स भी करती हूँ। अब ये ठंडा होने के वास्ते मैं इसे छोड़ती हूँ एक दस पाँच लहजे। मैं एक कांच के बॉल में निकाल ली हूँ खीर को चावल की और ये ठंडी हो चुकी है। अब मैं इसके ऊपर काजू बादाम मुनाखा डालती हूँ उसे और ये देखो देखने में एकदम बेहतरीन है, खाने में भी एकदम लाजवाब है। और आप भी ज़रूर से Recipe एक बार ट्राई करके देखो, इंशाल्लाह आपको भी ज़रूर से पसंद आती है। बच्चे हैं ना खाने के बाद फिर से दाल को देखो को बोलती इतनी मज़ेदार होती है खीर। और आप मिल्क मेड नहीं डाले तो भी शक्कर इसमें बड़को डाल लो, मिल्क मेड डालेंगे तो शक्कर थोड़ी कम डाल लो। खीर को ना फ्रिज में रख के थोड़ी देर रख के खाने से एकदम अभी टेस्ट आ जाती और इसका टेस्ट तो है ना एकदम अच्छा रहता है, फर्स्ट क्लास है। और चलिए आप भी ज़रूर से एक बार ट्राई करके देखिएगा ये Recipe को।
और एक Recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।